Hi, welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number eight. Mewalal borrowed rupees twenty thousand from his friend Rooplal at eighteen percent per annum simple interest. He lent it to Rampal at the same rate but compounded annually. Find his gain after two years. तो यहाँ पे कहा क्या रहा है कि Mewalal ने, तो मैं इसको थोड़ा सा डिपिक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ है Mewalal, इन्होंने पैसे लिए, ठीक है, बारोड कितना, twenty thousand rupees from his friend Rooplal. तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं Rooplal. तो ये है Rooplal. अब इनसे इन्होंने पैसा ले लिए, किसने लिया, Mewalal ने। तो Mewalal ने जब पैसा ले लिया, कितना लिया है Mewalal ने, तो ये लिया है ट्वेंटी थाउजेंड Rooplal से और एटीन परसेंट इंटरेस्ट के साथ, और टाइम आपका है कितना, टू इयर्स, और ये simple interest पे लिया है। तो यहाँ पर ले लेते हैं S dot I, simple interest पर। लेकिन Mewalal ने जब पैसा लिया तो फिर उसने यहाँ लिखा है ही लेंट इट, उसने फिर से दे दिया, ऋण दे दिया किसी को, मतलब किसी को लोन में दे दिया, मतलब रामलाल को दे दिया। और जब रामलाल को दे दिया, यहाँ पर लिख लेते हैं रामलाल, सॉरी Rampal है ये, <laughs> रामलाल नहीं है, Rampal है। तो Rampal को दे दिया ये ट्वेंटी थाउजेंड। तो ट्वेंटी थाउजेंड जो लिया Rooplal से, वो तुरंत Mewalal ने ट्वेंटी थाउजेंड दे दिया राम Rampal को, लेकिन बोला कि भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट तो एटीन परसेंट ही रहेगा, लेकिन compounded annually लगेगा, मतलब Compound Interest यहाँ पे निकाल करके आप मुझे देना दो साल का, ठीक है, टाइम है टू इयर्स। तो आपको समझ में आ रही है बात? Mewalal ने, Mewalal ही सब कुछ कर रहा है, वो पैसा लिया है फिर पैसा दे दिया है राम, Rampal को। तो बताना है कि Mewalal को फ़ायदा कितना हुआ, तो फ़ायदा होगा डेफिनेटली। देखिए यहाँ से Rooplal से यदि ट्वेंटी थाउजेंड पैसा लिया है ये एटीन परसेंट इंटरेस्ट पर, simple interest पर, और टाइम टू इयर्स है, तो Mewalal को देना पड़ेगा simple interest Rooplal को। और रामलाल जो है फिर ट्वेंटी थाउजेंड लिया है Mewalal से एटीन परसेंट इंटरेस्ट पर, Compound Interest पर टू दो साल के लिए, तो इनको देना पड़ेगा Compound Interest Mewalal को। तो यहाँ निकालेंगे Compound Interest और यहाँ निकालेंगे simple interest, ठीक है। तो उसके बाद बताते हैं क्या करना है। तो पहले निकाल लेते हैं यहाँ पर simple interest. तो simple interest जो आएगा वो हम जानते हैं P into R into T करना, करना होता है, होल अपॉन हंड्रेड। तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको P मीन्स क्या होगा, ट्वेंटी थाउजेंड, तो twenty thousand into R means eighteen percent हो जाएगा। टाइम है two years whole upon hundred. तो यहाँ पर कैंसिल आउट करिए, देखिए दो जीरो कैंसिल हो गए, दो जीरो से, और देखिए फोर टू फोर जा टू टू जा फोर एंड एटीन फोर जा सेवेंटी टू, तो मिल गया सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। तो इतना रुपीज़ जो है, जो भी आया ये, ये Mewalal को देना है Rooplal को, ठीक है, सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। अब देखते हैं कि Rooplal को कितना देना है Mewalal को। तो ये निकालने के लिए कि Rooplal कितना देगा Mewalal को, आपको निकालना पड़ेगा Compound Interest. तो हम पहले निकालेंगे एक साल का, तो फॉर फर्स्ट ईयर, क्योंकि हमें फार्मूला यूज नहीं करना है इस क्वेश्चन में, इसलिए हम इसको for first year for second year निकालेंगे और उसके बाद से दोनों के कम, दोनों के इंटरेस्ट को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर पहले साल के लिए जो पी होगा, प्रिंसिपल होगा, वो ट्वेंटी थाउजेंड ही होगा, और रेट ऑफ इंटरेस्ट तो पता ही है एटीन परसेंट होगा, और टाइम कितना होगा, टू ईयर्स। तो यहाँ पर सॉल्व जब करेंगे तो मिल जाएगा हमें S I, simple interest for first year is P R T upon hundred, तो मिल जाएगा आपको twenty thousand into R means eighteen percent into time is one, time is one लेंगे, सॉरी ये टू नहीं है, ये टाइम यहाँ पे वन होना चाहिए क्योंकि हम एक साल का ही निकाल कर ऐड करेंगे ना, एक साल का निकालेंगे यहाँ पर तो इतना अपान हंड्रेड हो जाएगा, ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, एटीन टू जा थर्टी सिक्स हो जाएगा और आपको मिल जाएगा thirty six hundred, thirty six hundred rupees इतना हो जाएगा एक साल का। अब निकालना है सेकेंड ईयर के लिए, फॉर सेकेंड ईयर, तो सेकेंड ईयर के लिए जो प्रिंसिपल यूज करेंगे वो होगा ट्वेंटी थाउजेंड में हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे ये थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो आपको मिल जाएगा प्रिंसिपल टोटल जीरो जीरो, फिर सिक्स ऐड करेंगे, फिर थ्री ऐड करेंगे, फिर टू है, twenty three thousand six hundred rupees ये आपका प्रिंसिपल यूज करेंगे। और रेट तो पता ही है एटीन होगा और टाइम जो है वन ही होगा, तो यहाँ पर लिख भी लेते हैं, तो rate is equal to eighteen percent and time is equal to one year. ये वन ईयर कौन सा ईयर है, सेकेंड ईयर है। तो अब यहाँ पर हो जाएगा simple interest P R T upon hundred, बिल्कुल यही फार्मूला यूज़ करना है, P into R into T upon hundred, तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर twenty thousand multiplied by R, R means eighteen multiplied by one, ये सेकेंड ईयर है वन, ठीक है, होल अपान हंड्रेड। यहाँ जीरो जीरो कैंसिल हो गया इससे, अब एटीन टू जा थर्टी सिक्स, इसमें भी आएगा, अच्छा सॉरी सॉरी यहाँ पे जो मैंने ट्वेंटी थाउजेंड यूज़ कर लिया, हम ये नहीं यूज़ कैसे मैं कर रहा हूँ, सॉरी ओके। तो हमने इतना लिख लिया। अब यहाँ पर पी की जगह पे लिखेंगे twenty three thousand six hundred multiplied by eighteen multiplied by one whole upon hundred. ये जो वन है वो सेकेंड ईयर है, ठीक है, दूसरे साल का निकाल रहे हैं केवल। ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, एटीन से मल्टीप्लाई करिए बस यहाँ पर, एटीन सिक्स जा वन हंड्रेड एट का eight, ten carry over and eighteen three जा fifty four and ten sixty four का four six carry over and eighteen two जा thirty six, thirty six and six forty two, <coughs> sorry, तो ये four thousand two hundred forty eight rupees second year का simple interest है। इसका मतलब कि आपका आ जाएगा Compound Interest, दोनों को ऐड कर देंगे, फर्स्ट ईयर का निकला है थर्टी सिक्स हंड्रेड और ये four thousand two hundred forty eight, तो ऐड करेंगे तो मिलेगा आपको thirty six hundred plus four thousand two hundred forty eight और ये फाइनली मिल जाएगा एट फोर एंड छः दो आठ, फिर ये चार तीन सात, seven thousand eight hundred forty eight. मतलब कि देखिए रामलाल को, सॉरी Rampal को देना है Mewalal को Compound Interest इतना seven thousand eight hundred forty eight rupees. अब देखिए, अब यहाँ समझ में आपको आ जाएगा Mewalal को फ़ायदा कितना होगा। देखिए Mewalal ने Rooplal से पैसा ले लिया ट्वेंटी थाउजेंड एटीन परसेंट और टाइम टू ईयर्स पर simple interest पर, तो Mewalal इसको देगा केवल सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड दे देगा। जब Mewalal इसको दे देगा सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड और Mewalal को मिल जाएगा seven thousand eight hundred forty eight, तो दोनों का डिफरेंस जब निकालेंगे तो पता चल जाएगा कि राम Mewalal को कितना फ़ायदा हुआ। तो यहाँ पर हम निकाल लेते हैं गेन कितना हुआ। तो यहाँ पे gain for Mewalal is equal to seven thousand eight hundred forty eight में से माइनस कर देंगे सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इसको इधर उधर करके समझाया हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। मैंने ऐसे निकाला है फ्लो चार्ट बना करके ताकि आपको समझ में अच्छे से आ जाएगा, ठीक है। आप इसको फ्लो में ऐसे मतलब जैसे लिखते हैं एग्जामिनेशन में वैसे लिख लेंगे आप, और समझना बेहतर ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, देखिए यहाँ पर एट हो जाएगा, फिर फोर हो जाएगा, फिर एट में से टू जाएगा सिक्स होगा, फिर ये जीरो हो जाएगा। तो six thousand six hundred forty eight rupees यही फ़ायदा हुआ है किसको, Mewalal को। तो Mewalal बहुत चालाक है, simple interest पर ले लिया Rooplal से, और Rooplal तो मतलब सोच रहे होंगे कि चलिए simple interest में मिलेगा ना कुछ भी, लेकिन Mewalal बहुत चालाक है, ले लिया simple interest पर और Compound Interest पर दे दिया Rampal को, और Rampal जो है Compound Interest पे इंटरेस्ट पे कर रहे हैं इनको seven thousand eight hundred forty eight, और ये सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड देना ही है Rooplal को, इसलिए Mewalal को फ़ायदा हो जाएगा इतने का six six hundred forty eight rupees, and this will be your answer. तो होप समझ में आ गया होगा इस फ्लो चार्ट से। यदि अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं, आप दोस्तों को बता सकते हैं। So thank you so much for watching, bye.